Hello everyone, nice to see you all have joined. It's a great pleasure and very warm welcome to all of you on my channel Zafrani Kitchen. तो आज आपकी छोटी छोटी भूख को मिटाने के लिए मैं झटपट वाली रेसिपी लेके हाजिर हुई हूँ और ये रेसिपी का बेस है idli. idli तो आप सभी ने खाई होगी, चाहे सांभर के संग चटनी के साथ या तो फिर फ्राइड idli. लेकिन जो रेसिपी आज मैं आप लोग के लिए बनाने जा रही हूँ वो ज़रा हटके है और वो खाने के बाद तो आप ज़रूर बोलेंगे वाह क्या बात है। तो रेसिपी जो है बेस तो idli तो सभी लोग को बनानी आती है, बहुत ही सिंपल और इजी है मेथड। तो मैं शुरू करती हूँ। यहाँ पे मैंने idli का बैटर प्रिपेयर कर लिया है और इसको मैं इसमें थोड़ा सा मैं सॉल्ट ऐड करूँगी। सॉल्ट आप थोड़ा ही डालें, हेल्थ के लिए अच्छा है। तो बस थोड़ा सा पिंच ऑफ सॉल्ट मैं ऐड कर रही हूँ और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। और idli का रेशियो तो थ्री इज़ टू वन का है, आप जैसे भी बनाते हो बनाएं। मैंने तो वन कप दाल ली, थ्री कप राइस, उसको अच्छे से वॉश किया, फोर आवर के लिए सोक करना है। और सोक करने के बाद उसको ग्राइंडर में अच्छा स्मूथ पेस्ट बनाना है और सिक्स आवर्स एट आवर्स तक आपको फर्मेंटेशन के लिए उसको कवर करके रख देना है। और रखने के बाद अभी ये बैटर आप देख सकते हैं ये रेडी टू यूज़ हो गया है। अभी यहाँ पे मैंने idli का मोल्ड लिया है, ये इसको अच्छे से मैंने ग्रीस कर लिया। ग्रीस करने के बाद मैं अभी इसमें बैटर को पोर कर दूँगी और इसके बाद ही जब ये idli को मैं स्टीम करूँगी ट्वेल्व टू थर्टीन मिनट्स और उसके बाद उसको कूल डाउन होने के लिए फाइव मिनट्स छोड़ दूँगी और फिर उसको डीमोल्ड करूँगी, तो इजीली वो डीमोल्ड हो जाता है। तो थोड़ा सा पेशेंस की ज़रूरत है, आपको बहुत जल्दी नहीं करना है, नहीं तो फिर वो थोड़ा मोल्ड में लगी रह जाती है idli, वैसे इजीली पूरा निकल जाता है। और मैंने इस तरह सारी प्लेटों में idli का बैटर डाल दिया और डालने के बाद आप देख सकते हैं कितनी ब्यूटीफुली मैंने इसको जो है सेट कर दिया। अब इसको मुझे स्टैंड में डालना है ये चारों डिश को और स्टीम के लिए रख देना है। ये देखिए मैंने इसको सेट कर दिया स्टैंड में। अब इसको मैं स्टीम के लिए रख दूंगी और स्टीम के बाद ही मेरी रेसिपी स्टार्ट हो जाएगी। और यहाँ पे मैंने देखिए निकाला है और इसको अच्छे से कूल डाउन होने दिया। अब ये देखिए कितनी अच्छे से निकल रही है। और अब यहाँ पे इंग्रेडिएंट देख लेते हैं। यहाँ पे मैंने सोया सॉस है, salt, black pepper, red chilli sauce and capsicum, onion, cornflour, refined flour, green chilli. तो सबसे पहले मैंने कॉर्नफ्लावर लिया है थ्री टेबल स्पून और उसमें थ्री टेबल स्पून ही मैं रिफाइंड फ्लावर मैदा यूज़ कर रही हूँ और उसके बाद इसमें मैं सॉल्ट ऐड कर रही हूँ। सॉल्ट ब्लैक पेपर क्रश किया हुआ डाल रही हूँ और इसको अच्छे से मिक्स कर देना है। मिक्स करने के बाद इसको हमें वाटर से डाइल्यूट करना है। एक स्लरी आपको प्रिपेयर करनी है क्योंकि ये मैं ना idli को फ्राई करने के लिए यूज़ करूँगी। अच्छा, ये रनिंग कंसिस्टेंसी होनी चाहिए बट थोड़ा थिक। अभी I I will show you, ये थोड़ा थिक होनी चाहिए बस, ये दिस इज़ द परफेक्ट. तो मेरी स्लरी रेडी हो गई है, idli रेडी हो गई है। नेक्स्ट स्टेप है कि किस शेप में आपको idli को कट करना है। तो अभी मैं idli को भाई एक डिज़ाइन तो देनी है, तो मैंने यहाँ पे idli को मैं फ्राई कर रही हूँ, तो मुझे ना आ, मैं स्लाइस में कट कर रही हूँ स्ट्रेट, क्योंकि मुझे और बहुत थिन भी नहीं कट करनी है। आपको एक idli में फोर और फाइव पीसेस कट कर लेने हैं। अभी आप देखिए ये कितना लीफ का शेप आ गया। अब मैं इसको फ्राई करूँगी और इसको एक फ्लावर का शेप दूँगी। तो इसी तरह आप सब इडलियों को काट लीजिए, बिल्कुल इसी तरह आप काटिए, आप किसी भी शेप में कट कर सकते हैं। अभी आप देखिए ये सो ब्यूटीफुल इट्स लुकिंग. तो तो मेरी idli भी रेडी हो गई है कट के और बैटर भी रेडी हो गया है। यहाँ पे वन फोर्थ टेबल स्पून मैंने बेकिंग पाउडर लिया है और इसको इंस्टेंट डाल के और स्टर कर देना, अच्छे से मिक्स कर देना है और मिक्स करने के बाद इमीडिएट हमें इसको यूज़ करना है। अब ये स्लरी में मुझे इसको डिप करना है। दोनों चीज़ें मेरी रेडी हैं। इधर पे मैंने एक वोक लिया और उसमें मैंने कुछ 750 एम एल ऑफ ऑयल डाला है और इसको डिप करना है। डिप करके स्लरी में स्लरी में आपको ऐसे प्लेस करना है, पकौड़े के जैसा नहीं डालना है। हाँ, थोड़ी स्पेस छोड़नी है, अदरवाइज़ सब स्टिक हो जाएगा एक दूसरे से। तो थोड़ा-थोड़ा गैप देना है और ज़्यादा आपको ओवर क्राउडेड भी नहीं करना है, बस स्पेस दे दे के आपको ऐसे डालना है और मीडियम टू हाई फ्लेम रखनी है, क्योंकि idli मेरी कुक्ड है और स्लाइसेस में कट भी हुई है तो उसको कुक नहीं होना है, बट आउटर पार्ट को मुझे सिर्फ क्रिस्पी करना है। और you should be remember कि इसका कलर नहीं चेंज होना चाहिए कि हमें ब्राउन करना है या गोल्डन ब्राउन, नहीं, बस ऐसे ही ऑफ वाइट ही रहेगा ये। बस इसको एक मिनट लगेगा आपको क्रिस्पी करने के लिए और इसको हमें निकाल लेना है।
और इसके बाद स्ट्रेनर में मैंने इसको निकाल लिया है और निकालने के बाद मैं इसको टिश्यू पेपर पे डालूँगी कि जो एक्सेस ऑयल है वो इस पर ड्रेन ऑफ हो जाए। और यहाँ पे मैंने ब्यूटीफुली प्लेटिंग कर ली है। अब देखिए कितना प्यारा लग रहा है और खाने में भी इतना ही टेस्टी है। आप बनाइए और सर्व कीजिए और अपने हिसाब से आप ड्रेसिंग डाल सकते हैं। यहाँ पे मैंने पैन लिया, ऑयल डाला है इसमें और उसके बाद मैंने गार्लिक क्रश किया हुआ डाला है और इसको थोड़ा सा सौटे करना है। फिर जिंजर पेस्ट मैंने वन टीस्पून डाल दिया है और इसके बाद मैं डालूँगी इसमें थोड़ा सा इसको अनियन मैंने डाइस में कट की हुई है और इसको सौटे करना है और ये मीडियम टू हाई फ्लेम पे ही आपको करना है क्योंकि वो हमें कुक नहीं करना है, बस सौटे करना है। और कैप्सिकम को भी मैंने डाइस में कट किया हुआ है और मैंने ग्रीन चिली इसमें वन ही डाली है, टू थ्री। भाई हम चिली फ्राई बना रहे हो, ग्रीन चिली ना डालें तो अनफेयर हो जाएगा। तो यहाँ पे आप इस हिसाब से डाल सकते हैं, आपको ज़्यादा चाहिए तो। लेकिन अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो थोड़ा कम ही डालें। और मैंने ब्लैक पेपर क्रश किया वो वो भी ऐड कर दिया है। बस इसको थोड़ा सा स्टिर करना है। स्टिर करने के बाद आपको इसमें ना स्लरी ऐड करनी है। मैंने जो स्लरी बनाई थी वो थोड़ा सा मेरी बच गई थी, उसी में मैंने अच्छा यहाँ पे मैंने चिल्ली सॉस डाल दिया है वन टेबल स्पून और इसको मिक्स किया। और नेक्स्ट हम सोया सॉस डाल रहे हैं टू टेबल स्पून, उसको भी मिक्स कर लेना है। अब यहाँ पे जो स्लरी मेरी बची थी उसमें मैंने थोड़ा पानी डाल के डाइल्यूट कर लिया है और इसको ऐड कर रहे हैं। और इसमें भी सॉल्ट था, सोया सॉस में भी सॉल्ट है, चिली सॉस में भी सॉल्ट है, तो सब में सॉल्ट है ऑलरेडी, तो सॉल्ट आप बहुत हिसाब से ही डालना है। और idli में भी सॉल्ट है, तो आपको ये स्लरी जितनी लगे आप उतनी डाल लीजिए। अगर आपकी स्लरी नहीं बची होती तो आपको एक one teaspoon cornflour, one teaspoon refined flour mix करके थ्री टेबल स्पून ऑफ वाटर में डाइल्यूट करना है और वो यहाँ पे ऐड कर दीजिए। और बस अब ये फ्राइड idli को हमें इसमें प्लेस कर देना है और इसको फटाफट मिक्स कर देना है। मिक्स करके और गर्मा गर्म ही आपको सर्व करना है। और मिक्स करना भी आपको ये ध्यान रखना है कि इसको हमें जल्दी जल्दी ही चलाना है मिक्स करने में। और यहाँ पे आप स्प्रिंग अनियन डाल सकते हैं जो कि एक बेसिक रहता है, बट मैं यहाँ पे कोरिएंडर लीव डाल रही हूँ। मेरे पास स्प्रिंग अनियन नहीं थी और तो मैंने ये तो वैसे भी एक देसी डिश में विदेशी तड़का था और ऊपर से मेरी कोरिएंडर लीव ने तो इसका टेस्ट और इन्हेंस कर दिया है। तो आप भी कभी भी रेसिपी पे स्टिक नहीं हुए, थोड़ा सा वेरिएशन आप करिए और फिर देखिए वो रेसिपी मतलब बहुत अलग ही डिफरेंट बन जाती है और डिलीशियस भी बनती है। तो अब यहाँ पे मैं प्लेटिंग कर रही हूँ, अब इसको मैं डिश आउट कर रही हूँ। अभी देखिए कितनी टेम्पटिंग लग रही है।
तो इसी तरह आपको गरम ही गरम झटपट बनाना और झटपट सर्व करना, और इसी तरह ये झटपट फिनिश भी हो जाती है। जितनी जल्दी बनती है <laughs> उतनी जल्दी फिनिश भी होती है। तो आप ज़रूर बनाएं और, और मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको कैसा लगा। तो ये है मेरी रेसिपी नंबर टू। अब हम रेसिपी नंबर थ्री पे जाते हैं और देखते हैं क्या इंग्रेडिएंट उसके लिए मुझे चाहिए हैं। तो वहाँ पे idli तो बेस है और नेक्स्ट इंग्रेडिएंट जो हैं वो हैं चाट मसाला, चिली फ्लेक्स, कश्मीरी लाल मिर्च, राई एंड लिटिल मैंने एक पिंच हींग का भी डाला है इसमें, और ज़ीरा डाला है मैंने, white sesame seed, coriander leaf, curry leaves, handful of curry leaves लिया, और idli तो मेरी प्रिपेयर्ड है। तो अब मैं शुरू करती हूँ नेक्स्ट। अब इसको भी मुझे कट करना है। अभी आप किसी भी शेप में कट करें, लेकिन मैं यहाँ पे पहले इन नाइन, एक idli को मैंने नाइन पीसेस में कट किया है। अगर आपके पास छोटा idli का मोल्ड है तो, तो वो बेस्ट है, आपको कट करने की ज़रूरत नहीं। यहाँ इसको मैं सिक्स में कट कर रही हूँ। आप जितने छोटे पीस कट करेंगे उसमें फ्लेवर अंदर तक अच्छे से एब्जॉर्ब करेगा। बस कट करने का यही है। आप इसको डायमंड शेप में भी कट कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने ऑयल को हीटअप किया है, मैंने राई डाली, हींग डाली, ज़ीरा डाला, sesame seed and chilli flakes डाल के, और यहाँ पे मैंने करी लीफ डाल दी है हैंडफुल ऑफ। और जैसे ही इसको मैंने क्रैकर होने के लिए छोड़ा है ना, तो ये सारे मसाले ना डांस करने लगते हैं। और जैसे ही आपको लगे थोड़ा सा मैंने सॉल्ट भी ऐड कर दिया, डांस कर रहे हैं, बस इमीडिएट आपको इनको कूल डाउन करना है, पानी डाल देना है। और मैंने यहाँ पे मैंगो पाउडर डाल दिया है। और बस जिस तरह फटाफट आपको करना है जितना फास्ट, और इमीडिएट आपको idli डालनी हो और झटपट इसको आपको चलाते जाना है, चलाते जाना है, रुकना बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि अगर आप रुक गए ना तो वन साइड idli अ, सारा फ्लेवर एब्जॉर्ब कर लेगी, अनदर साइड वो ड्राई रह जाएगा। और बस इसी तरह फटाफट डिश आउट कीजिए और सर्व कीजिए। और मैंने कोरिएंडर लीव्स भी डाली है हैंडफुल ऑफ। तो ये है हमारी थर्ड रेसिपी। तो आपको ये मेरी झटपट रेसिपी कैसी लगी ज़रूर बनाइए और टेस्ट करके मुझे ज़रूर कमेंट में बताइए, क्योंकि मुझे तो बहुत ही अच्छी लगी, तभी मैंने आपके साथ शेयर की है। तो hope you all have enjoy. तो please do try and like and share and subscribe my channel. तो see you in my next video with new recipe, and please you write in a comment ki what you want to see in my next video. Bye bye, see you, happy cooking.